जय श्री कृष्णा, राधे राधे। प्रिय मित्रों, मैं नीलेश महाराज, जय वेंकटेश जी, सावित्री ज्योतिष श्रृंखला को आज आगे बढ़ाते हुए मेरे प्यारे मित्रों, आज हम बात करेंगे चंद्रमा की दृष्टि के विषय में। प्रिय मित्रों, देखिए, चंद्रमा का एक ही दृष्टि बताया गया, वो भी सप्तम। जहां चंद्रमा बैठता है अपने से सप्तम दृष्टि करता है। वैसे देखा जाए आपके 12 भाव में चंद्रमा कहाँ बैठा है और कहाँ दृष्टि कर रहा है, उसका अपने जीवन में लाभ क्या प्राप्त होगा, ये अद्भुत नियम मैं बताने चल रहा हूँ। इसके पहले मैंने सूर्य का बताया कि सूर्य का सप्तम दृष्टि 12 भावों में क्या फल देता है। आज हम चंद्रमा को लेकर हाजिर हुआ हूँ, चाहे लड़के कुंडली हो या लड़की कुंडली हो, आपकी कुंडली में चंद्रमा 12 भावों में कहीं दृष्टि कर रहा है तो क्या अपने को लाभ प्राप्त होगा। पर देखिए, चंद्रमा के विषय में थोड़ा मैं आपको जानकारी बता दूं। चंद्रमा को ज्योतिष शास्त्र में मन का कारक बताया गया है, चंद्रमा माता का कारक बताया गया है, चंद्रमा जल का कारक बताया गया है, और चंद्रमा जो भी हम सोचते हैं, विचार करते हैं, इन सब का कारक चंद्र ग्रह बताया गया है। दयालु स्वभाव बहुत बहुत जल्दी इसका चंद्रमा देखा जाए, अगर व्यक्ति के जीवन में चंद्रमा अगर अच्छी स्थिति में है तो व्यक्ति को अवश्य राजयोग दिलाता है, क्योंकि चंद्रमा को शीतलता कहा गया, जल का कारक बताया गया है। आज हम कुछ नियम बता रहे हैं आपकी कुंडली में। यदि आपकी कुंडली में चंद्रमा 2 अंक पे कहीं विराजमान हो तो वृषभ राशि का चंद्रमा उच्च का बताया गया है। अगर कहीं आपकी कुंडली में 4 अंक पे चंद्रमा बैठा हो तो कर्क राशि का चंद्रमा स्वराशि बताया गया। अगर कहीं आपकी कुंडली में चंद्रमा 8 अंक पे बैठा हो, आपका जहां 8 अंक लिखा हो, अगर चंद्रमा उस पर विराजमान हो तो वृश्चिक राशि का वहां का चंद्रमा नीच का बताया गया है। अगर कहीं चंद्रमा मंगल एक साथ होकर के आपकी कुंडली में बैठा हो, कहीं भी बैठा हो, तो ये अद्भुत जो है राजयोग यानी लक्ष्मी राजयोग का निर्माण करेगा। चंद्रमा मंगल युति माने लक्ष्मी राजयोग बनाएगा। अगर कहीं चंद्रमा गुरु एक साथ होकर कुंडली में आपके बैठा हो तो गज केसरी राजयोग का निर्माण करेगा। अगर आपके लग्न में चंद्रमा बैठा हो, द्वितीय भाव में कोई ग्रह हो और द्वादश यानी 12वें भाव में कोई ग्रह बैठा हो, अनफा सुनफा दुर्दुरा, ये अद्भुत राजयोग का निर्माण होता है। अगर कहीं चंद्रमा शनि के साथ बैठा हो तो थोड़ा अशुभ फल देता है, इसे बोलते हैं विष योग का निर्माण करेगा। अगर कहीं चंद्रमा राहु के साथ बैठा हो या केतु के साथ बैठा हो, इसे बोलते हैं ग्रहण दोष। तो आज हम बताने चल रहे हैं कि आपकी कुंडली में यदि सप्तम दृष्टि चंद्रमा कहाँ कर रहा है, कुंडली के 12 भाव में किस भाव को देख रहा है, तो अपने को क्या लाभ प्राप्त होगा, संपूर्ण विवेचन में बताना चल रहा हूँ। निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप अवश्य लाइक करें। आगे बढ़ते हैं। आज का जो मुख्य विषय, चंद्रमा की सप्तम दृष्टि कुंडली के 12 भावों में क्या फल देता है। प्रिय मित्रों, देखिए, मैं एक लग्न चार्ट बनाया हूँ और एक कुंडली का पहला भाव है। कुंडली का 12 भाव होता है, तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ये कुंडली का 12 भाव हो गया।
फिर तो मान लीजिए अगर आपके कुंडली में प्रथम भाव में चंद्रमा बैठा हो तो सप्तम दृष्टि कहाँ आएगा? यहाँ आएगा। तो 1 2 3 4 5 6 7, ये सातवां दृष्टि हो गया। तो अगर आपकी कुंडली में पहली बात तो ये पहला भाव को बताया गया व्यक्ति का स्वभाव, मन, बुद्धि, महत्वाकांक्षी, विचार, ये प्रथम भाव से देखा जाता है। तो अगर चंद्रमा यहाँ बैठा है तो उनकी सप्तम दृष्टि यहाँ आएगा। तो सप्तम दृष्टि क्या है? ये पत्नी का स्थान है, भागीदारी का स्थान है, पार्टनरशिप का स्थान है। अगर किसी की कुंडली में चंद्रमा अगर यहाँ बैठ करके सप्तम दृष्टि यहाँ करता होगा, ऐसे व्यक्ति धर्मवान होते हैं, ऐसे व्यक्ति धर्मवान होते हैं, अच्छा कार्य करने वाले होते हैं, ऐसे व्यक्ति अच्छे व्यापारी होते हैं, अच्छे वकील होते हैं, इनको सुंदर पत्नी प्राप्त होती है। लेकिन इनका कभी कभी मन अशांत रहता है, ये ज्यादा सोचने वाले व्यक्ति होते हैं, क्या करूं क्या ना करूं, इनका कभी कभी मन अशांत हो जाता है। अगर मान लीजिए आपकी कुंडली में अगर चंद्रमा यहाँ बैठा हो तो सप्तम दृष्टि कहाँ आएगा? यहाँ आएगा, यानी 1 2 3 4 5 6 7। तो सप्तम क्या हो गया? ये अष्टम भाव बताया गया है। तो यहाँ थोड़ा सा अगर चंद्रमा विराजमान हो या दृष्टि करता हो तो यहाँ थोड़ा अशुभ फल देता है, क्योंकि यहाँ व्यक्ति काफी बीमार हो सकता है। और ऐसे व्यक्ति को देखा जाए पेट की तकलीफ रहती है, फेफड़े की तकलीफ हो जाती है, कफ पित्त ये सब बढ़ जाता है, कफ वात पित्त ये सब समस्याएं बढ़ जाती है। ऐसे व्यक्ति को फेफड़े का, पेट का, लीवर का ये तकलीफ देता है। और ऐसे व्यक्ति काफी हद तक बीमार भी रहते हैं। इनका बाल्य अवस्था जो होता है 2 से 5 वर्ष तक काफी कष्ट में रहता है। धीरे धीरे इनकी जीवन में सुधार आता है, लेकिन थोड़ा सा बाल्य अवस्था इनका कष्टकारी होता है, काफी हद तक ये बीमार रहते हैं। व्यापार से इनको लाभ होता है, लेकिन ऐसे व्यक्ति पैसा बचा नहीं पाते हैं जिनका अष्टम की चंद्रमा दृष्टि करता है विराजमान हो। आगे बढ़ते हैं। अगर मान चंद्रमा यहाँ बैठा हो तो सप्तम दृष्टि कहाँ आया? यहाँ आया, क्योंकि चंद्रमा जहां बैठेगा वहां से सप्तम दृष्टि एक ही दृष्टि करता है चंद्रमा सप्तम। तो 1 2 3 4 5 6 7, अगर चंद्रमा यहाँ दृष्टि कर रहा है सप्तम अपना, ऐसे व्यक्ति धनी होते हैं, ऐसे व्यक्ति धर्मात्मा होते हैं, ऐसे व्यक्ति न्यायी होते हैं, हमेशा धर्म और सबके साथ अच्छा न्याय करने वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति देखा जाए विद्वान होते हैं, ऐसे व्यक्ति साहसी होते हैं, बहनों से इनको लाभ मिलता है और सबका ये मदद करने वाले होते हैं। माता का पिता का आशीर्वाद इनको प्राप्त होता है और ऐसे व्यक्ति प्रबल जो है भाग्यशाली होते हैं, अपने जीवन में उच्च पद पे नाम रोशन करते हैं। अगर मान चंद्रमा यहाँ बैठा हो तो सप्तम दृष्टि यहाँ आएगा। देखिए 1 2 3 4 5 6 7, तो ये क्या है? कर्म भाव है, पिता का स्थान बताया गया है। अगर किसी का चंद्रमा दशम मानी दसम भाव को दृष्टि करता होगा, ऐसे व्यक्ति क्या कार्य कुशल वाले होते हैं, ऐसे व्यक्ति बहुत दयालु होते हैं, अच्छे व्यापारी होते हैं, यशस्वी होते हैं, माता का प्रिय भक्त होते हैं। इनके जीवन में भूमि, भवन, वाहन का अद्भुत सुख प्राप्त होता है और ऐसे व्यक्ति व्यवसाय को बार बार चेंज करने वाले होते हैं, काफी लेकिन ग्रोथ करते हैं। जीवन में उनके समस्याएं कम आता है, लेकिन इनका उच्च पद पे नाम अवश्य रोशन होता है और अपना कार्य करते हैं, पिता के भी संपत्ति को बढ़ाने वाले होते हैं और कुटुंब परिवार को लेके चलने वाले होते हैं। अगर मान लीजिए चंद्रमा यहाँ बैठा हो और सप्तम दृष्टि करता होगा लाभ भाव में, इसे लाभ भाव कहते हैं, भाई और बहन, बड़े भाई बड़े बहन का स्थान कहते हैं। यहाँ अगर चंद्रमा विराजमान हो, दृष्टि करता होगा सप्तम में, तो ऐसे व्यक्ति थोड़ा चंचल स्वभाव के होते हैं, इनका मन भटकने वाला होता है, लेकिन बुद्धिमान बहुत होते हैं और गुणी होते हैं और ऐसे व्यक्ति दीर्घायु होते हैं और लाभ इनकी जीवन हमेशा प्राप्त होता है। कुछ भी कार्य करते हैं उसमें इनको लाभ मिलता है, सफलता मिलता है और अच्छे अनुष्ठान इत्यादि धर्म कार्य करने वाले, दान पुण्य करने वाले होते हैं, मंदिर में जाते हैं। हमेशा देखा जाता है कि इनको लाभ होता है, लेकिन दयालु प्रकृति होते हैं, बुद्धिमान होते हैं, केवल इनका मन अशांत रहता है, चंचल मन किए रहते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगर चंद्रमा मान लीजिए यहाँ दृष्टि करता होगा सप्तम दृष्टि, तो ये देखिए व्यय भाव बताया गया है, ये कुंडली का 12वां भाव बताया गया है। तो यहाँ व्यक्ति थोड़ा भटकाव इनके मन में आएगा, इनके नेत्रों में कष्ट रहता है, यानी आंखों में तकलीफ रहता है। ऐसे व्यक्ति क्रोधी स्वभाव के होते हैं, वात कफ पित्त इनको समस्याएं बढ़ जाता है। ऐसे व्यक्ति एकांत प्रिय रहते हैं, थोड़ा सा एकांतवासी बन जाते हैं, लेकिन ऐसे व्यक्ति अधिक खर्च करने वाले होते हैं, इनका काफी फालतू खर्च होता है, पैसा भटकाव रहता है, मन शांत रहता है। इनके जीवन में कभी कभी इनके साथ छल कपट हो जाता है और कभी कभी इनके चरित्र, इनके दोषों, इनको माने चरित्र पे भी दोष लग जाता है, या ऐसे व्यक्ति किसी के साथ छल कपट कर भी सकते हैं। द्वादश भाव का चंद्रमा थोड़ा सा अच्छा नहीं बताया गया है। आगे बढ़ते हैं। अगर मान लीजिए चंद्रमा की दृष्टि अगर कुंडली के हिसाब से जो है, अभी मैंने यहाँ का बता दिया, अगर चंद्रमा की दृष्टि मान लीजिए कुंडली के यहाँ पड़ता होगा, प्रथम भाव में पड़ता होगा, तो अगर सप्तम में चंद्रमा बैठेगा तो प्रथम भाव को चंद्रमा दृष्टि करेगा, यानी 1 2 3 4 5 6 7, ये पहला स्थान हो गया। अगर चंद्रमा सप्तम में बैठा है तो चंद्रमा अगर लग्न को दृष्टि करेगा प्रथम भाव को, ऐसे व्यक्ति सरल स्वभाव के होंगे। ऐसे व्यक्ति गायन और वादक के शौकीन होते हैं, अच्छे गायक होते हैं, अच्छे वादन करता होते हैं, बलशाली होते हैं, इनके शरीर में शक्ति रहती है और काफी नया नया खोज करने वाले होते हैं, यात्राएं बहुत करते हैं और काफी इनके जीवन में अद्भुत और इनके व्यक्ति के जीवन में राजयोग का निर्माण होता है। सरल स्वभाव के होते हैं, विचार करके सब कार्य करने वाले होते हैं। अगर चंद्रमा की सप्तम दृष्टि द्वितीय भाव पड़ता होगा, द्वितीय भाव क्या है? ये कुटुंब स्थान है, वाणी, दांत, आंख और पत्नी का आयुष्य। तो अगर चंद्रमा यहाँ दृष्टि करता होगा सप्तम का तो सुंदर व्यक्ति होता है और शांत प्रिय होता है, धनी होता है, अच्छा कवि होता है, अच्छा गायक होता है, इनके चेहरे में एक आकर्षणपन होता है और परिवार को लेके चलने वाले होते हैं और इनके जीवन में काफी धन एकत्रित करते हैं और हमेशा हमेशा हर जगह भ्रमण करते हैं और आगे बढ़ते रहते हैं। अगर चंद्रमा यहाँ तृतीय भाव को दृष्टि करता होगा सप्तम, तो देखिए पराक्रम स्थान कहा गया है, भाई और बहन का स्थान बताया गया है। ऐसे व्यक्ति पराक्रमी होते हैं, धनी होते हैं और ऐसे व्यक्तियों का विवाह के बाद भाग्योदय होता है। चंद्रमा जहाँ पर दृष्टि सप्तम यहाँ करता होगा तो विवाह के बाद इनका भाग्योदय अवश्य होता है। अगर कहीं चंद्रमा सप्तम दृष्टि यहाँ करता होगा, मानिए अगर चंद्रमा यहाँ बैठा है तो सप्तम दृष्टि चतुर्थ भाव पर आ गया, इसे बोलते हैं चतुर्थ भाव माने सुख भाव, माता का स्थान, भूमि भवन वाहन का स्थान बताया गया है। तो ऐसे व्यक्ति दयालु होते हैं। अगर चंद्रमा यहाँ दृष्टि करता होगा चतुर्थ भाव में, ऐसे व्यक्ति दयालु होते हैं, बुद्धिमान होते हैं, मिलनसार होते हैं और ऐसे व्यक्ति भाग्यशाली होते हैं। इनका चरित्र अच्छा होता है। उच्च देखा जाए कि शिक्षक होते हैं, उच्च अधिकारी भी होते हैं, सरकारी नौकरी प्राप्त करते हैं। उनके जीवन भूमि भवन वाहन का सुख इनको अवश्य लाभ प्राप्त होता है। काफी मकान, काफी जमीन, काफी घर इत्यादि, काफी वाहन इनके जीवन में सुख प्राप्त होता है। अगर कहीं चंद्रमा पंचम दृष्टि करता हो तो पंचम क्या है? ये अभ्यास स्थान है, पढ़ाई स्थान है, प्रेम स्थान है, पुत्र स्थान है। ऐसे व्यक्ति बुद्धिमान होते हैं, धनवान होते हैं और ऐसे व्यक्ति बहुत जल्दी भावुक हो जाते हैं। कुछ इनको बात लगने को लग जाए तो रोना प्रारंभ करते हैं, भावुक हो जाते हैं। लेकिन ये थोड़ा चंचल स्वभाव होते हैं, इनका मन हमेशा बच्चे जैसा चंचल रहता है और सब कार्य को लेकिन ये पूर्ण करने वाले होते हैं, किसी चीज में हारी नहीं मानते। अगर मान लीजिए चंद्रमा षष्ठम भाव को दृष्टि करता होगा तो षष्ठमा क्या है? ये रोग भाव है, ये गुप्त शत्रु का स्थान बताया गया है। तो यहाँ भी अगर चंद्रमा दृष्टि करता होगा तो अच्छा फल यहाँ नहीं देता है, क्योंकि यहाँ जो है अक्सर व्यक्ति बीमार रहेगा अगर चंद्रमा दृष्टि करता होगा। कफ वात नेत्र का विकार रहेगा, यानी इनको कफ का तकलीफ, वात का तकलीफ, नेत्र यानी आंखों की तकलीफ, अधिक खर्च करने वाला व्यक्ति होता है और जीवन साथी से इनको सपोर्ट मिलता है, जो इनकी अर्धांगिनी रहेगी, जो इनका पार्टनरशिप यानी पत्नी रहेगी, उनसे इनको सपोर्ट मिलता रहता है और कार्य को सोच समझ करके करने वाले होते हैं, बहुत विचार करके कार्य करने वाले होते हैं। प्रेम तो देखिए, कुछ मैं थोड़ा गूढ़ रहस्य बता रहा हूँ, ये तो हो गया दृष्टि के विषय में, लेकिन कहीं अगर चंद्रमा छठवें में बैठा हो या आठवें में बैठा हो या 12वें में बैठा हो तो अच्छा फल नहीं बताया गया है। षष्ठम का चंद्रमा भी बीमार करता है, अष्टम के चंद्रमा बीमार करता है और 12वें भाव का भी चंद्रमा, ये मैं केवल बता रहा हूँ, अगर चंद्रमा यहाँ खाली बैठा हो छठवें, आठवें, 12वां, इसे त्रिक भाव कहते हैं, तो अच्छा फल नहीं दिया गया। जैसे मान लीजिए अगर आपके षष्ठम या अष्टम या द्वादश भाव में, यानी 6, 8, 12 से त्रिक भाव कहते हैं, अगर कहीं चंद्रमा के साथ शनि बैठा हो या चंद्रमा के साथ राहु बैठा हो तो यहाँ अवश्य गड़बड़ फल देगा, व्यक्ति को अवश्य भटका सकता है, बीमार कर सकता है, समस्याएं खड़ा कर सकता है, उनके जीवन में ये उथल पुथल कर देगा, क्योंकि शनि और चंद्रमा विश्व बना देंगे। उनके साथ अगर छठवें में बैठा तो कोर्ट कचहरी फंसने का योग, उनके ऊपर कर्ज हो जाना या अंदरूनी बीमार हो जाना। अष्टम का रहेगा तो मृत्यु का कष्ट काफी, अपना कफ, अपने फेफड़े का तकलीफ, पेट का तकलीफ, लीवर का तकलीफ ये देगा और यहाँ फालतू भटकाएगा, खर्च करा देगा, कोर्ट कचहरी झगड़ा इत्यादि करा देगा। अगर राहु और चंद्रमा बैठा है तो भी अच्छा फल नहीं, ग्रहण योग बनाएगा। अगर मान लीजिए आपकी कुंडली में कहीं भी 12 भाव में, एक गुण रहस्य बता रहा हूँ, अगर चंद्रमा के साथ मंगल बैठा हो तो लक्ष्मी राजयोग तो बनाएगा, अगर शुक्र बैठा हो तो ये भी अद्भुत राजयोग बनाएगा। लेकिन चंद्र, मंगल, अगर शुक्र एक साथ कुंडली में 12 भाव में कहीं भी बैठा हो तो ये एक आपके जीवन में भटकाव कराएगा, व्यक्ति को चरित्रहीन जैसा बना देता है, या इनके साथ छल कपट हो जाता है, या ये स्वयं किसी के साथ कर देते हैं, ऐसा भी देखा गया है। क्यों मैं बता रहा हूं? क्योंकि मेरा अनुभव है, क्योंकि चंद्रमा जो है मन का कारक है और मंगल क्या है, गर्म है, और शुक्र क्या है, लग्जरियस है, सुख भोगने का, माने खान पान जो भी रहता है सुबह शाम जो करते हैं वो सुख। शुक्र क्या कराएगा, अपने को अच्छा चीज मांग करेगा। चंद्रमा क्या है, मन है, उसी में भागेगा। मंगल क्या है, गर्म है, उतावलापन। तो चंद्र मंगल शुक्र अगर एक साथ बैठे हो कहीं भी, इनके जीवन में थोड़ा सावधानी बरतना चाहिए, नहीं तो इनके जीवन में छल कपट हो सकता है। ऐसे व्यक्ति का चरित्र बहुत अच्छा नहीं माना गया है। सावधानी से कार्य करें, नहीं तो उनके साथ धोखा हो सकता है, या ये किसी के साथ धोखा कर सकते हैं, छल कपट कर सकते हैं। प्रेम तो अब हम बताना चाहिए चंद्रमा को मजबूत कैसे किया जाए। चंद्रमा देखिए कहाँ रहते हैं, भगवान शिव के मुकुट में आप देखे होंगे शीश में भगवान को चंद्र लिखा गया है। तो चंद्र को अगर मजबूत करना है तो भगवान शिव की आराधना करें, भगवान शिव की पूजा करें। हो सके कहीं नजदीक मंदिर हो तो देवालय शिव में जाकर के केवल जल अर्पण कर दें, क्योंकि सारी समस्याओं का हल एक लोटा जल भगवान शिव को अर्पण करिए, सब संकट कष्ट विघ्न बाधा तत्काल दूर हो जाता है। अगर मान लीजिए आपके पास समय है तो कभी कभी भगवान शिव का रुद्राभिषेक आप कर सकते हैं। अगर समय नहीं है तो केवल जल चढ़ाइए, दूध चढ़ाइए, बेलपत्र चढ़ाइए और वहां बैठ करके अगर आपको महामृत्युंजय आता है तो केवल 7 बार बोलिए ओम रंग ओम जुंग स भूर्भुवः स्वः त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मुक्षी मामता भूर्भुवः स्वरं जुं सौरं, इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। या अगर आपको ये नहीं आता हो तो ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनम मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्, ये भी कर सकते हैं। ये भी अगर आप नहीं आता है तो ओम नमः शिवाय इस मंत्र का आप जाप करें और हो सके तो 108 बार करें, नहीं तो 7 बार करें। और उसके बाद क्या करना है आपको, चंद्र का जो रत्न बताया गया है मोती रत्न आप धारण कर सकते हैं, लेकिन अपनी कुंडली किसी अच्छे ब्राह्मण को दिखा करके तो ही रत्न धारण करें, क्योंकि चंद्रमा अगर त्रिक भाव में होगा, माने 6, 8, 12 भाव में बैठागा तो चंद्रमा का रत्न नहीं पहना जाता है। अगर चंद्रमा कहीं नीच का बैठा हो, जैसे वृश्चिक का बैठा हो, तो भी मोती रत्न आपको नहीं पहनना है। अब चंद्रमा का मैं बता रहा हूं, अगर चंद्रमा जहां बैठा हो आपकी कुंडली में, कहीं उसके आगे पीछे कोई पापक ग्रह हो, जैसे राहु हो या केतु हो या शनि हो, चंद्रमा जहां बैठा उसके आगे और पीछे कोई शुभ ग्रह न हो, अशुभ ग्रह हो, तो व्यक्ति के जीवन में अवश्य भटकाव आता है। व्यक्ति के जीवन में रहता है कि मेरा जीवन क्या है, एकदम निराशा भावना बन जाता है, नेगेटिव हो जाता है। उसकी चाहे सोना चांदी जवाहर मोती में उसको सुला दीजिए, तब पर भी उसके मन में निराशा रहता है, नींद इत्यादि नहीं आता है, उसके जीवन में भटकाव अवश्य आता है। इससे क्या करना चाहिए, आप गाय का दूध लें और बहते हुए पानी में 5 सोमवार तक गाय का दूध का प्रभावित करें, इससे आपका ये दोष निकलेगा। फिर तो यदि वीडियो आपको लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगले एपिसोड में मिलते हैं। नमस्कार।